माशाला से यह देखें बहुत ही प्यारा लग रहा है मेरी वीडियो एंड तक देखें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें इसी तरह मैं आपके साथ नए नए डिजाइन शेयर करती रहूँगी बिस्मिल्ला रह्मान रहीम अस्सलाम अलेकूं क्या हाल है आप सब का उमीद करती हूँ अल्ला के करम से सब ठीक होंगे आज मैं आपको कुर्ती का नेक डिजाइन बनाना बताऊंगी गले की चुड़ाई पोने साथ इंच है और डीप जो है वो साड़े साथ है ये गोल गला है इसकी मैंने पहले ही कटिंग कर ली है और पेस्ट भी कर लिया है सेंटर का निशान भी लगाया है ये बैक की मगजी है शेर्ट की मैंने कटिंग कर ली है ये बहुत ही खुबसूरत लगता है अपने दोस्तों के साथ शेयर करें मेरी वीडियो पूरी देखें साड़े साथ इंच पे मैंने उपर से निशान लगा लिया है इस तरह आप गला भी रखके निशान देख सकते हैं शेर्ट को मैंने उल्टा बिचाया है और ये सेंटर का निशान है पौने दो इंच की मैंने चेपी ली है और इसमें सेंटर का निशान मैंने लगा लिया है अब दोनों निशान मिला के मैं इसे प्रेस कर लूँगी यानि के पेस्ट करना है इसे इस पर खर्चा भी इतना ज्यादा नहीं होता लेकिन खूप सूरत भी बहुत ज्यादा लगता है बुक्रम को अच्छी तरह पेस्ट कर लें इस तरह उपर गला कटा हुआ रखके निशान लगा लें जहां तक हमारा त्यार गला आएगा शर्ट को हमने सीधा कर लिया है और जो निशान लगाया था उससे नीचे हमने 11 इंच पे फिर निशान लगाना है और सेंटर से कटिंग कर लेनी है यह मैने लेस ली है यह आजकल बहुत ज्यादा चार रही है जिन लोगों को शिशे नहीं लगाने आते उनके लिए यह सहूलत है इस तरह मैं इसे रखके लगाऊंगी यह इस तरी के साथ पेस्ट होगी बैकी मगजी अरेव वाली काटनी है और इसमें जोड लगा रही हूँ शट सीधी रखके उपर मगजी रखके सलाई लगा ले गले को जोर से खैंचना नहीं धीले हातों से मगजी लगाएं सलाई को बाहिर करके फिर इसके उपर फिर सलाई लगाएं इस तरह एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर ले कुछ लोग बाद में मगजी लगाते हैं लेकिन मैं पहले ही लगा लेती हूँ का गला है एक्स्ट्रा कपड़ा में अंदर को फोल्ड कर लूँगी शर्ट में गोल्डन टैच है इस वज़ा से मैंने बोरोकेट का कपड़ा लिया है बोरोकेट की मैंने तकरीबन देर इंच की पटी काट ली है इसी के साथ मैं पाइपिंग भी करूंगी अगर आपको मेरी शर्ट पसान्द आए तो आप भी खरीच सकते हैं ये गुल्लेमत का सूट है और तिल्ले का उपर काम भी हुआ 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 है कलर भी इसका बहुत खूबसूरत है चेपी के साथ साथ आपसलाई लगा लें इस तरह की इसकी लुक आएगी अब मैं दूसरी तरफ लगाने लगी हूँ पका करके शुरू करें अब ये नीचे लगाने के लिए पटी है दो इंच की मैंने पटी ली है और इसे फोल्ड कर लिया है अपनी सहुलत के लिए आप इसे कच्चा भी कर सकते हैं इसलिए मैंने कच्चा कर लिया है कुछ लोग वैसे ही पकड़ कर सलाई लगा लेते हैं इस तरह बहुत ही इजी लगती है अब मैं कोने पर रखके सलाई लगा लूँगी सुई को नीचे करके दूसरी सलाई लगा लें क्यार रहे सलाई को सलाई के साथ मिला के फिर लगाएं ताके उसमें गैप ना आए इसी तरह मैं सारी सलाई लगा लूँगी ये देखें अब इसे पका करने के लिए इसके साथ साथ मैंने फिर सलाई लगा लेनी है ताके मजबूत रहे कहीं से कपड़ा ना निकल जाए अब इस तरह दोनों फोल्ड करके शोल्डर बैक के शोल्डर के साथ आप एक जैसा नाप ले और निशान लगा ले निशान पे गले को रखके पिन अप कर ले दोनों तरफ से और इस तरह सेंटर की सलाई लगा ले गले की कटिंग के साथ साथ भी सलाई लगानी है अब जो अंदर की चेपी होगी वो मैं उपर से खैंच लूँगी और इसकी कटिंग कर लूँगी कुछ लोग गोल गले में कट लगाते हैं लेकिन मैं नहीं लगाती अक्सर सलाई की वज़ा से वहां से शर्ट जो है वो फट जती है आप इसे कच्चा कर लें जब शर्ट मकमल होगी तो मैं इसे तरपाई भी कर लूँगी यह देखें बिलकुल गोल है अब इसे मैंने प्रेस कर लिया है पहले आप देख लें शीशा जिस तरफ से पूरे आएंगे उस तरफ से आप रखके लगा लें ताके कोना गुलाई का कोना जो है वो सही तरह बन जाए मेरा नीचे से अच्छा बन रहा है इस वज़े से मैं नीचे से लगा रही हूँ और अच्छी तरह प्रेस कर लें ताके सही तरह चिपक जाए कोने पर आके मौल लिया है इसी तरह गले के साथ साथ भी लगा लें ख्यार रहे गैप एक जैस आए और उपर से सलाई का मार्जन छोड़के कटिंग कर लें ताके सलाई में शीशा ना आए इसी तरह मैं दूसरी तरह भी लगा लूँगी बहुत मजबूती के साथ लगती है अगर आपने इसे तरह के साथ पका भी करना है तो कर सकते हैं ये भी कोना वैसे ही बनाना है गम जो है वो मेरी इस्तरी के साथ लग रही है इस वज़ा से कपड़े को भी चिपक रही है लेकिन ख्यार रहे हाथ के साथ ना लग जाए इसका भी स्लाइका मार्जन छोड़के उपर से कटिंग कर लें और उल्टी साइड से भी अच्छी तरह प्रेस कर लें ताके वह सही तरह चिपक जाए अब दोनों शोल्डर में जोल डूंगी अज़िए इसी तरह मैं दूसी तरह भी स्लाइ लगा लूंगी माशालला से ये देखें बहुत ही प्यारा लग रहा है मेरी वीडियो एंड तक देखें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें इसी तरह मैं आपके साथ नए नए डिजाइन शेयर करती रहूंगी अपना ख्यार रखें और दूाओं में याद रखें अल्लाफीस